तो नेक्स्ट जो एक पंडमेंटल स्टे टोपिक है और यह बहुत इंपोडेंट टोपिक है आपने इन्वेस्ट कर दिया आपने रिलाइंस में 800 में ले लिया रिलाइंस तो गलत एक्जामपल है आपने कोई भी कंपनी आपने आईवल केमिकल्स 200 रुपए में ले लिया बट वह 800 रुपए में एक्जिट करना है हजार में एक्जिट कब करना है वह बहुत इंपोडेंट है और यह प्रोड़ी मदलग पंडमेंटल अप्रोच रखके आप कैसे एक्जिट कर सकते उससा आप अपने इंवस्मेंट्स को कब एक्जिट करोगे तो यहां पे कुछ इंपोर्टेंट हैं जो मतलब कंपनी की कुद की फॉर्म कंपनी होती है इसका बेस्ट एक्जामपल है आपके पास मिर्जा इंटरनेशनल उसका में नोट्स दे दूंगा अब भी मेरे पास हैं एक्जली तो उन्होंने इतने रिलेटेट पार्टी ट्रांजेक्शन किये उन्होंने अपने ही फाउंडेशन में अपनी ही अलग अलग कंपनी से जैसे आप पैसा घुमाना भोलते हैं वो किया तो यह जब भी कोई कंपनी में आप अब्जर्व करते हो कि उनके रिलेटेट पार्टी ट्रांजेक्शन बहुत ज्यादा बढ़ने लगते हैं या फिर ओडिटर कुछ अब्जर्वेशन देते हैं अपनी ओडिटर्स रिजाइन करते हैं वो सबसे बड़ा आपके लिए एक अपनी बड़ा है कि उनका गवनेंस रहा था है, तो जो भी कंपनी के पास्ट में मिस्स गवनेंस के ट्रेक्रिकोर्डो, उनको आप सिम्पली ओएड कीज़े, एक्जिट कीज़े, आप अगर भाय भी कर लेते हो गल्ती से, बगुल गल्तिया होती है इंसान से, बट आप उनको एक सही समय पर ए वो हो सारे एक्जाम्बल्स है, like, इंडो सोलर काफी अच्छा चला अभी, बट वो वापिस नीचे आ गया, देखो, पास्ट में उसका मिस्गवर्नेंस का ट्रेक्ट रिकोर्ड है, मोज़र बेशा डिलिस्टी हो गया, तो पास्ट में अगर कोई मिस्गवर्नेंस का ट्रेक्ट रिकोर्ड है, तो उस कंपनी को हमेशा एक्जिट के लिए सोचिए, थर्ड, आपकी जो टेक्स रेट्स है, जो एक टेक्स ख्लेट डिसाइड होता है कंपनी का, उनके प्रोडक्स का, तो अगर लो टेक्स रेक्स है कंपनी के बेलेंस शीट में, या फिर हाइर कॉंटिंजेंट लिएपलिटी है, तो उस कंपनी को आप हमेशा एक्जिट के लिए देखके, अगर आपको मैं एक एक्जांपल दू, तो वो था reliance power, अगर आप उसके 2-3 साल पहले तक के contingent liabilities देखते हैं, आपको यह से काफी सारे examples दिखेंगे, जिनमें higher contingent liabilities थे, public buying मैं थी, बट उनको काफी अच्छा तोड़ दिया मार्केक में, ये तीन आपके लिए एक hygiene check रहेंगे, अगर आप ये तीन चीज़े देखते हैं, कि अगर revenues या profits में जो growth होती है, जैसे पिछले 3 साल में company ने कितना grow किया, या फिर पिछले 5 साल में company में कितना grow किया, एक compounding gain होती है, अगर उसमें slowdown होता है आपका, तब आप उस company को अपना एक exit criteria में डालते हो, बट इससे भी एक बड़ा point है, कि जो हमने शुरू में ratios देखे थे, ROE, ROC, return on equity and return on capital employed, इनका भी एक average होता है, कि पिछले 3 साल, या पिछले 5 साल के average से अगर नीचे आ जाते है, ROE और ROC ratios, तो वहाँ पे आपको थोड़ा से exit करने का कोशिश करना चाहिए, और थोड़ा improvement का weight करना चाहिए company के fundamentals में, third और most important, अगर कोई company आपने cyclical है, जिसका cycle ही एंड हो गया है, जहां पे कोई future triggers नहीं है company के लिए, तो वहाँ पे आपने investment कर सकते हैं, और purely fundamental basis, पर जो सबसे अच्छा topic रहेगा, सबसे important जो आपका exit criteria रहेगा, वो है ROE और ROC ratios को आपको track करना है, अगर ROE, ROC ratios पिछले तीन या पान साल के average से नीचे आ ज इस पर मैं एक बात बोलना चाहूंगा, या ROE, ROC का अगर आप standalone ratio देखते हो ना, तो उसमें हमेशा एक problem है, और ये problem हमको दिखी है कि हमने stockage में इस problem को solve किया है, अगर आप एक बार stockage web में जाओ, एक बार एक बार reliance, reliance आप देखो, आप अगर आपको इस पर नजर आएगा की company की ROE गिर रही है, ओके राइट, जब आप इसको numerator, denominator वाइस तोड़ोगे ना, जैसे आपने किया, तो आपको समझ मैंगा की capital base भढ़ रहा है, तो आपको समझ मैंगा की capital base भढ़ रहा है, तो आपको रिलाइंस ने बॉरोइंग क और revenue of aesthetic, because capital base भढ़ रहा है, इसलिए ROE नीचे जा रहा है, बट वो CAPEX जो अभी किया, उसका benefit आने वाले 5 साल में आएगा, जो की revenue में impact नजर आएगा, तो standalone ROE, ROC, अगर खाली एक number देखेंगे, तो यह सब जो insight, यह miss हो जाएगा, इसलिए हमने क्या denominator और numerator दोनों को दिका आदिया, ताकि आपको पता रहेगा कि यह impact आ किस ले रहा है, राइट, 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 तो यह return ratios काफी अच्छी ratios रहते हैं, अगर आपन उनको सही से use करें, because वो अपने को एक entry भी दिलाते हैं, company में, और एक exit भी देते हैं, काफी अच्छा, तो ROI और ROC ratios यह एक दम आप textbook, आपके stories मान लो, तो वो ratios होते हैं, ROI, ROC.